जय हिंद दोस्तों। दोस्तों स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel GyanDev Host में। और इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं BARC DAE Online Form 2020 के बारे में कि कैसे आपको UDC junior store keeper stenographer का ऑनलाइन फॉर्म फिलअप करना है। तो आप इस वीडियो को देखते रहिए, मैं आपको इसके बारे में पूरी जानकारी देने वाला हूं, जिससे कि आप इस फॉर्म को बिना किसी मिस्टेक के भर पाओगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों भी जो वेबसाइट देख पा रहे हो, इसी वेबसाइट के माध्यम से अप्लाई ऑनलाइन किया जाएगा और इस वेबसाइट का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ये लिंक आपको ओपन कर लेना है और अब जो स्टेप मैं आपको बताने वाला हूं इन स्टेप्स को फॉलो करते जाना है। तो यहाँ पर आने पर आपको क्या करना है, आपको click here for new registration के ऊपर क्लिक करना है। मैं आपको जानकारी देना चाहूँगा अनअकैडमी के बारे में, जो कि इंडिया का लार्जेस्ट लर्निंग प्लेटफॉर्म है। और यहाँ पर आप दोस्तों अनअकैडमी को ज्वाइन करके इसके प्लस फीचर्स का फ़ायदा उठा सकते हो, जिसमें कि आपको लाइव क्लासेस दी जाएगी घर बैठे और जो कि आपको इंडिया के टॉप एडुकेटर के माध्यम से दी जाएगी। इसके अलावा जो आप यहाँ पर अन्य फीचर्स देख पा रहे हो, इन सभी फीचर्स का फ़ायदा आपको अनअकैडमी प्लस के साथ मिल जाएगा। इसी के साथ मैं आपको बता दूं कि Unacademy TET Championship फिर से लेकर के आया है और जो कि आपकी उनतीस नवंबर दो हज़ार बीस शाम छः बजे को होने वाली है, जिसका टाइम ड्यूरेशन आपका एक घंटे का होने वाला है। इसको आप फ्री में ज्वाइन कर सकते हो और ज्वाइन करने के साथ साथ फ्री में आप यहां पर अगर अपनी रैंक फर्स्ट लेकर के आते हो तो आपको पाँच हज़ार रुपये का अमेजन वाउचर मिल जाएगा। अगर आपकी रैंक दो से पाँच के बीच में आती है तो आपको एक हज़ार रुपये का अमेजन वाउचर मिलेगा और अगर आपकी रैंक छः से दस के बीच में आती है तो आपको पाँच सौ रुपये का अमेजन वाउचर मिल जाएगा। इसके अलावा CTET Mash-up Practice Series by Himanshi Singh आप यहाँ पर ज्वाइन कर सकते हो। इसका ज्वाइन लिंक भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया है। UP TGT PGT special science by Saurabh Sharma, इसको भी आप यहां पर ज्वाइन कर सकते हो। इसका लिंक भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसके अलावा UP TGT PGT special mathematics जो कि कमलदीप सिंह के द्वारा आप यहां पर प्रैक्टिस कर सकते हो। इसका ज्वाइन लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया है। तो अगर आप यहां पर टीटी का सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हो तो आपको बारह मंथ का प्लान छः हज़ार रुपये में मिलेगा, जिसमें कि आपको अट्ठावन परसेंट तक की छूट दी जाएगी। तो ज्वाइन करने के लिए आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दी है, आप उन लिंक का यूज करके ज्वाइन कर सकते हो या फिर आप डायरेक्टली अनअकैडमी लर्निंग ऐप को डाउनलोड करके भी इसको आज ही ज्वाइन कर सकते हो। न्यू रजिस्ट्रेशन के ऊपर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने यहाँ पर रजिस्ट्रेशन का पेज आ जाएगा। तो सबसे पहले दिया जा रहा है अप्लाई फॉर पोस्ट, यानी कि आप किस पोस्ट पर अप्लाई कर रहे हो। तो यहाँ से आपको जिस भी पोस्ट पर अप्लाई करना है उसी पोस्ट को चूज कर लेना है। इसको चूज करने के बाद आप यहाँ पर देखोगे कि आपके पास न्यूनतम क्या जो सिक्सटी परसेंट अंक यहाँ पर आपसे मांगे है ग्रेजुएट या फिर डिप्लोमा के अंदर, क्या आपके पास वो है? अगर है तो यस कीजिए, नहीं तो आपको नो करना होगा। अगर आप नो करोगे तो आप इसमें अनएलिजिबल हो जाओगे। अब बात करते हैं आपके अगले ऑप्शन की, जो कि है कैंडिडेट नेम। तो जो भी आपका नाम दसवीं की मार्कशीट के अनुसार है वो नाम आपको फिलअप कर देना है। कास्ट कैटेगरी आपकी क्या हो यहाँ से आपको सिलेक्ट कर लेनी है, यूआर यानी कि अनरिजर्व्ड यानी कि जनरल। फिर है पर्सन विद डिसेबिलिटी, क्या आप विकलांग है? अगर है तो यस कीजिए, नहीं तो आपको नो कर देना है। इसके बाद are you domiciled in Jammu and Kashmir during एक एक उन्नीस सौ अस्सी से इकतीस बारह उन्नीस सौ निन्यासी, क्या आप इस बीच यहाँ के निवासी थे? अगर थे तो यस कीजिए, नहीं तो आपको नो करना है। डिपार्टमेंट कैंडिडेट अगर आप है तो यस कर दीजिए, नहीं तो आपको नो करना है। एक्स सर्विसमैन है तो यस कीजिए, नहीं तो यहाँ पर भी आपको नो करना होगा। क्या आप परिवार के सदस्य है जो उन्नीस सौ चौरासी के दंगों में मारे गए थे? अगर है तो यस कीजिए, नहीं तो यहाँ पर भी आपको नो कर देना है। इसके बाद आपको जेंडर चूज कर लेना है। आपकी जो भी ईमेल आईडी है वो यहाँ पर आपको एंटर कर देनी है। इस ईमेल आईडी को फिलअप करने के बाद आप नीचे देखोगे मोबाइल नंबर, अब यहाँ पर आपको अपना वैलिड मोबाइल नंबर एंटर करना है। फिर दोस्तों आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करनी होगी। पहले यहाँ से जो भी आपका ईयर है वो चूज कर लीजिए और इसके बाद यहाँ से मंथ और फिर यहाँ से आपका जो भी डे है वो आपको सिलेक्ट कर लेना है। पासवर्ड आप क्या रखना चाहते हो, पासवर्ड आपको यहाँ पर एंटर करना है। पासवर्ड की रिक्वायरमेंट क्या है वो आप यहाँ पर देख लीजिए। आपका जो पासवर्ड है वो सात से बीस के बीच कैरेक्टर के बीच में होना चाहिए, जिसमें कि आपका एक एटलीस्ट लोअर केस जो कि ए से जेड के बीच आता है, एक अपर केस जो कि ए से जेड के बीच आता है, एक नंबर और इनमें से कोई एक स्पेशल कैरेक्टर होना चाहिए। मान लीजिए मेरा नाम है अमजद, तो मैं यहाँ पर ए बड़ा करता हूँ यानी कि कैपिटल में, उसके बाद M Z A D small में, और जो आपका स्पेशल वर्ड है उसमें आप एट the rate या फिर डॉलर का जो चिन्ह है इसका यूज कर सकते हैं और फिर उसके बाद आप कोई डिजिट एक दो तीन लगा सकते हैं। तो ऐसे में आपका पासवर्ड हो जाएगा और इसकी सारी रिक्वायरमेंट भी पूरी हो जाएगी। फिर जो भी पासवर्ड आपने भरा है उस पासवर्ड को दोबारा से डाल करके कंफर्म करना है और जो यहाँ पर सिक्योरिटी कोड दिया जा रहा है सिक्योरिटी कोड आपको फिलअप करना है। फिलअप करने के बाद जितनी भी जानकारी आपने यहाँ पर भरी है इन सभी को एक बार चेक करने के बाद नीचे आकर के सबमिट के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। सबमिट के ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि आर you sure, अगर आप श्योर हो तो यहाँ से यस सबमिट के ऊपर क्लिक कर दीजिए। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपको बोला जा रहा है कि you have successfully registered, please log in with entered email and password. तो अब यहाँ से आपको ओके कर देना है। ओके करने के बाद यहाँ पर आपके सामने लॉगिन का पेज आ जाएगा। अब जो आपने ईमेल आईडी यहाँ पर फिलअप की थी वो ईमेल आईडी आपको फिर से एंटर कर देनी है और जो पासवर्ड अभी आपने यहाँ पर चूज किया था वो पासवर्ड आपको यहाँ पर एंटर करना है और सिक्योरिटी कोड यहाँ पर डालने के बाद आपको सिंपली सबमिट के ऊपर क्लिक करना है। सबमिट के ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको ऊपर की तरफ अपनी रजिस्ट्रेशन की जानकारी देखने को मिलेगी जो कि आपने रजिस्ट्रेशन करते समय फिल की थी। अब यहाँ पर दोस्तों आपको इसी जानकारी के अंदर अपने फादर का नाम फिलअप भी करना है और ये नाम नाम भी आपका दसवीं की मार्कशीट के अनुसार होना चाहिए। फिर सेम तरीके से आपको अपनी माताजी का नाम भी यहाँ पर फिलअप कर देना है। इसको फिलअप करने के बाद आपको नीचे आना है और नीचे आकर के आप देखोगे मैरिटल स्टेटस, तो यहाँ से आपका जो भी स्टेटस है वो सिलेक्ट कर लेना है। फिर यहाँ पर दोस्तों आपको देखने को मिल पा रहा है रिलीजन, तो आपका जो भी रिलीजन है वो यहाँ से आपको सिलेक्ट करना है। इसके बाद क्या आप अल्पसंख्यक समुदाय से हो यानी कि माइनॉरिटी कम्युनिटी से बिलोंग करते हो, अगर करते हो तो यस कीजिए, नहीं तो आपको नो करना है। अगर आप यहाँ पर यस करोगे तो आपको अपनी कम्युनिटी का नाम भी यहाँ पर देना होगा। इसके बाद क्या आप केंद्र या फिर राज्य सरकार के कर्मचारी है, अगर है तो यस कर दीजिए, नहीं तो आपको नो करना है। नो करने के बाद वार्षिक परिवार पारिवारिक आय यानी कि एनुअल फैमिली इनकम आपकी कितनी है वो यहाँ पर आपको लाख के अंदर फिलअप कर देनी है। बेसिकली जो भी आपकी इनकम है वो आपको यहाँ पर भरनी होगी। तो चलिए हम यहाँ से इसको फिलअप कर देते हैं। फिलअप करने के बाद दोस्तों आप देखोगे राष्ट्रीयता जो कि यहाँ पर आपकी आ, इंडियन है। इसके बाद आईडी का प्रकार, तो आपको इसमें से क्लिक करके इसमें से जो भी आपके पास आईडी है वो चूज कर लेनी है। तो चलिए हम यहाँ से पैन कार्ड सेलेक्ट कर लेते हैं। फिर जो भी आईडी आपने चूज किया है उसका नंबर आपको यहाँ पर फिलअप करना है। एग्जाम सेंटर फर्स्ट चॉइस, यानी कि आप एग्जाम सेंटर के लिए फर्स्ट चॉइस किसे देना चाहते हैं, चाहे आप इसमें कहीं से भी अप्लाई कर रहे हैं, आपका सेंटर इन्हीं लोकेशंस पर होने वाला है। तो इसमें से आपको जो भी लोकेशंस रखनी है वो चूज कर लेनी है और फिर इसके बाद आपको सेकंड जो चॉइस है वो भी सिलेक्ट कर लेनी है। इसको सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको थर्ड चॉइस भी चूज करनी है। तो चलिए हम इसको सिलेक्ट कर लेते हैं। अब ये करने के बाद जितनी भी जानकारी आपने इस सेक्शन के अंदर भरी है वो आपको एक बार चेक करनी है और फिर आपको सबमिट के ऊपर क्लिक करना है। सबमिट के ऊपर क्लिक करने के बाद अब आपके सामने एड्रेस की जानकारी आ जाएगी। तो सबसे पहले आपको कोरस्पॉन्डेंस एड्रेस यानी कि प्रेजेंट एड्रेस की जानकारी भरनी है। तो जो भी आपका प्रेजेंट एड्रेस है वो यहाँ पर आप एड्रेस फर्स्ट लाइन टू और थ्री के अंदर फिलअप कर देना है। फिर यहाँ पर आपको अपनी स्टेट चूज करनी है कि आप किस स्टेट से इस फॉर्म को भर रहे हैं, उसके अंदर आपकी कौन सी डिस्ट्रिक्ट है वो डिस्ट्रिक्ट यहाँ से आपको सिलेक्ट कर लेनी है। इसको सिलेक्ट करने के बाद आपको अपने पोस्ट ऑफिस या डिस्ट्रिक्ट का पिन कोड यहाँ पर एंटर कर देना है। नीचे आता है परमानेंट एड्रेस यानी कि स्थायी पता। तो अगर आपका प्रेजेंट और परमानेंट एड्रेस सेम है तो यहाँ पर टिक कर दीजिए, नहीं तो उसको अनटिक रहने दीजिए और अलग से अपना परमानेंट एड्रेस भर दीजिए। मेरे दोनों एड्रेस सेम है इसलिए मैं यहाँ पर टिक कर देता हूँ। टिक करने के बाद आप नीचे देखोगे कि क्या आपके कोई भी रिश्तेदार पहले से BARC DAE के अंदर कार्यरत है, अगर है तो आपको यहाँ पर उनकी जानकारी देनी होगी। आपको रिलेटिव का नेम, रिलेशनशिप, उनके साथ क्या संबंध है आपका, किस यूनिट के अंदर वो एम्प्लॉयड है वो और किस पोस्ट पर काम करते हैं वो यहाँ पर आपको भरनी होगी और फिर ऐड के ऊपर क्लिक करना होगा। बट अगर आपका कोई नहीं है इसके अंदर तो आपको सिंपली एड्रेस की जानकारी भरने के बाद सबमिट के ऊपर क्लिक करना है। अब यहाँ पर दोस्तों आपके सामने क्वालिफिकेशन की जानकारी आ जाएगी। तो जिस पोस्ट पर आप अप्लाई कर रहे हो उस पर अप्लाई करने के लिए क्या क्वालिफिकेशन चाहिए उसकी जानकारी आपको यहीं पर जानने को मिल जाएगी। अब आपको यहाँ पर एक एक करके जानकारी भरनी है। जैसे कि सबसे पहले टेंथ की जानकारी भरनी है तो आपने टेंथ किस बोर्ड से किया है उस बोर्ड का नाम आपको देना है, किस ईयर के अंदर पास किया वो ईयर आपको यहाँ पर इसमें क्लिक करके चूज करना है। सब्जेक्ट आपके पास क्या क्या थे तो आप टेंथ के कॉलम में ऑल सब्जेक्ट लिख दीजिए और मैक्सिमम मार्क्स कितने थे वो यहाँ पर आपको इस कॉलम में भरना है। उसमें से आपको कितने आए थे वो आपको ऑब्टेन्ड मार्क्स के अंदर फिलअप करना है। परसेंटेज आपकी आ जाएगी। ड्यूरेशन आपका एक ईयर का होता है इसलिए आप यहाँ पर एक ईयर लिख दीजिए। और रिमार्क्स के अंदर जो भी आपकी डिवीजन थी फर्स्ट, सेकंड, थर्ड या फिर पास क्लास वो आपको लिखना है। फिर सेम तरीके से आपको ट्वेल्थ की जानकारी भरनी है। अपना पासिंग ईयर यहाँ पर एंटर कीजिए। जो भी आपका स्ट्रीम था पीसीएम, पीसीबी, कॉमर्स, साइंस जो भी था वो बेसिकली आपको यहाँ पर फिलअप करना है। मैक्सिमम मार्क्स आपको यहाँ पर एंटर करने हैं, उसमें आपको कितने आए थे वो आपको यहाँ पर डालना है। ड्यूरेशन आपको यहाँ पर लिख देना है और आपका रिमार्क्स क्या था जो मैंने अभी आपको टेंथ में बताया सेम तरीके से आपको लिखना है। फिर आती है आपकी जो यूजी डिग्री है उसके बारे में जानकारी। तो यहाँ पर बेसिकली आपको अपनी यूनिवर्सिटी का नाम देना है जहाँ से आपने अपना डिग्री किया है उसका पूरा नाम दीजिए, मैंने शॉर्ट में लिखा है। और इसके बाद किस ईयर के अंदर आपने पास किया था, डिप्लोमा या फिर डिग्री। फिर आपका डिसिप्लिन क्या था वो आपको यहाँ पर लिखना है, मैक्सिमम मार्क्स यहाँ पर डालने हैं और बाकी की जानकारी आपको सेम तरीके से भर देनी है। नीचे यहाँ पर जानकारी है कि अगर आपका कोई कोर्स वर्तमान में चालू है तो आप उसकी जानकारी दे दीजिए, नहीं तो इसको खाली छोड़ दीजिए। अगर आपके पास कोई एक्सपीरियंस है तो आपको उसकी जानकारी यहाँ पर देनी होगी, बट इसमें एक्सपीरियंस जरूरी रूप से नहीं मांगा, इसलिए आप इसको भी स्किप कर सकते हैं। और फिर यहाँ पर आपको नीचे आकर के सबमिट के ऊपर क्लिक करना है और सबमिट के ऊपर क्लिक करने के बाद आपके सामने डॉक्यूमेंट की जानकारी आ जाएगी, जिसमें कि आपको अपना फोटो अपलोड करना है जिसका साइज 20 से 50 के बी के बीच रहना चाहिए। तो आपको यहाँ पर चूज फाइल के ऊपर क्लिक करना है और जहाँ पर भी आपका फोटो है वहाँ पर जाकर के आपको उसको अपलोड करना है। तो चलिए हम यहाँ पर एक रैंडम इमेज में आपको अपलोड करके दिखाता हूँ। इसको सिलेक्ट करते हैं और ओपन कर देते हैं। ओपन करने के बाद आपका इमेज यहाँ पर आ जाएगा। फिर सेम तरीके से आपको बोला है कि उसी फोटोग्राफ की कुछ प्रतियां अपने साथ रखें, यानी कि फोटो की प्रतियां यानी कि फोटोकॉपी आपको अपने साथ रखनी होगी। अब आपको यहाँ पर चूज फाइल के ऊपर क्लिक करके जहाँ पर भी आपका सिग्नेचर है वो आपको यहाँ पर अपलोड कर देना है। इसका जो साइज है वो 10 से 50 के बी के बीच रखा गया है और भविष्य में उसी हस्ताक्षर की आवश्यकता होगी, यानी कि यह यही सिग्नेचर आपको आगे यूज होने वाला है। कैंडिडेट की लेफ्ट थंब इंप्रेशन अटैच करें, यानी कि आपका जो बायां अंगूठा है उसका जो थंब इंप्रेशन है वो यहाँ पर आपको अपलोड करना होगा। तो जो भी आपका थंब इंप्रेशन है वो यहाँ पर आपको इस तरह से ब्लैंक पेज पर लगा करके उसको स्कैन करके यहाँ पर अपलोड कर देना है। अभ्यर्थी श्रेणी प्रमाण पत्र संलग्न करें, अटैच कैंडिडेट्स कैटेगरी सर्टिफिकेट। अगर आपका जो S C S T O B C candidate है उनको यहाँ पर अपना सर्टिफिकेट अपलोड करना है, नहीं तो आपको सामने ये ऑप्शन नहीं आएगा अगर आप you are से इस फॉर्म को भर रहे हैं। इसके बाद यहाँ पर है उम्मीदवार की योग्यता, तो बेसिकली यहाँ पर क्वालिफिकेशन सर्टिफिकेट अपलोड करना है। यहाँ पर बोला कि उम्मीदवार की योग्यता प्रमाण पत्र संलग्न करें, तो इसका जो साइज है वो आपका मिनिमम 20 और मैक्सिमम 100 के बी रखा है। तो आपको चूज फाइल के ऊपर क्लिक करके यहाँ पर अपनी मार्कशीट का जो फोटोकॉपी है वो अपलोड कर देना है। ये करने के बाद दोस्तों आपको नीचे आकर के सबमिट के ऊपर क्लिक करना है। सबमिट के ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पर दोस्तों आपकी जानकारी का प्रीव्यू आ जाएगा। आपको सभी जानकारी को चेक कर लेना है और चेक करते हुए नीचे आना है और नीचे आकर के आपको यहाँ पर पूरी तरीके से श्योर होकर के डिक्लेरेशन के ऊपर क्लिक करना है और फिर आपको यहाँ पर सबमिट के ऊपर क्लिक कर देना है। सबमिट के ऊपर क्लिक करने के बाद आएगा एडिट एप्लीकेशन डिटेल, यानी कि अगर आप अपनी जानकारी को एडिट करना चाहते हैं तो आप अभी भी कर सकते हैं, नहीं तो आपको यहाँ पर डिक्लेरेशन के ऊपर क्लिक करके पूरी तरीके से श्योर होकर के lock and submit final application के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ से पूरी तरीके से श्योर हो जाना है कि हाँ मेरी जानकारी सही है और मैं इसको लॉक करना चाहता हूँ, इसके बाद इसको एडिट करने की अनुमति नहीं लेना चाहता। तो आपको यस लॉक it के ऊपर क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपका फॉर्म कंप्लीटली सबमिट हो जाएगा और जो कैंडिडेट इस फॉर्म को यूआर और ओबीसी फिल ओबीसी से फिलअप कर रहे हैं उनके उनके सामने ये ऑप्शन आने से पहले फीस जमा करने का ऑप्शन आएगा। जब आप अपनी फीस जमा कर दोगे तो आपको यहाँ पर ये ऑप्शन देखने को मिलेगा और इसके बाद आप अपने फॉर्म को लॉक कर पाओगे। आप किसी भी माध्यम से अपनी एप्लीकेशन फीस जमा कर सकते हैं, आपके सामने कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। अगर आती है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं कोशिश करूंगा कि आपको आंसर कर पाऊँ। और जब आपकी फीस जमा हो जाएगी तो आएगा take application form print out for future reference, तो आपको प्रिंट एप्लीकेशन फॉर्म के ऊपर क्लिक करके अपने एप्लीकेशन फॉर्म का प्रिंट ले लेना है। तो इस प्रकार से दोस्तों आप अपना BARC DAE various post online form 2020 भर पाओगे। I hope ये जो प्रोसेस है वो आपको पसंद आया होगा। अगर आया है तो प्लीज़ उस वीडियो को लाइक, शेयर और साथ ही साथ आपके अपने यूट्यूब चैनल GyanDev Host को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर ले ताकि आपको आगे आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल पाए। जय हिंद दोस्तों।